साथियों नमस्कार। जैसा कि हम सब जानते हैं कि दवाइयाँ या कि फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में इंडिया विश्व की टॉप कंट्रीज में से आता है, मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपोर्ट के अंदर भी। लेकिन कभी ना कभी आप सुनते होंगे कि जैसे कि डब्ल्यू एच ओ ने कहा कि कुछ बच्चों की मृत्यु एक अफ्रीकन देश में इंडिया में बने हुए कफ सिरप की वजह से हुई। या आप अखबारों में पढ़ते होंगे कि वहाँ पर ड्रग सैंपल फेल हो गए, यानी कि सौ सैंपल देखे गए, सौ में से दस फेल हो गए। और उसके साथ साथ आप ये भी देखते होंगे कि हर जगह पर ये जो ड्रग इंडस्ट्री है कहीं ना कहीं फेक होने की या कहीं ना कहीं आपको स्पूरियस ड्रग्स की बातें मिलती हैं, इफेक्टिविटी की बात होती है। तो सबसे पहले तो हम ये जानें कि दवाई जब हमारे शरीर में जाती है तो कैसे काम करती है। दवाई जैसे हमारे मुंह में जाती है तो ये इसकी एब्जॉर्प्शन और बायो अवेलेबिलिटी कई चीज़ों पर डिपेंड करती है। डिपेंड करेगी कि ये बॉडी में किस जगह पर, ये पेट के अंदर या स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन में कहाँ जाके एब्जॉर्ब हो रही है, किस फॉर्म में एब्जॉर्ब हो रही है, और उसके ग्रेन्यूल साइज यानी उसके पार्टिकल साइज कितने बड़े या छोटे हैं जो कि उस दवाई के हमारे शरीर के अंदर एब्जॉर्ब होकर उसको एक्शन करने के लिए महत्वपूर्ण है। अब जहाँ तक दवाइयों की बात है, हम लोग की नकली दवाइयाँ पकड़ी गई, भगीरथ पैलेस में पकड़ी गई, फैक्ट्री से पकड़ी गई, तो वो किस प्रकार की हो सकती हैं। कुछ दवाइयाँ तो बिल्कुल स्पूरियस होती हैं, कुछ दवाइयाँ बिल्कुल सब स्टैंडर्ड होती हैं, कुछ दवाइयाँ होती हैं जो जिसके अंदर की दवाई की मात्रा मात्रा पूरी नहीं होती, और कुछ होते हैं डुप्लीकेट और कुछ बिल्कुल फेक होती हैं। ये कुछ टाइप्स ऑफ you know हम दवाइयाँ जिनके बारे में हम आज बात करेंगे। फेक दवाई तो यहाँ तक भी हो सकती है कि आपको ए ड्रग जो है बहुत ज़्यादा मार्केट में चलती है, महंगी भी है, बिल्कुल उसका लुक अलाइक उसका पत्ता बन जाएगा, उसके अंदर जो गोली या कैप्सूल पड़ा होगा वो भी उसे लुक अलाइक होगा, और लेकिन उसमें दवाई नहीं होगी। या अगर दवाई होगी तो उसके अंदर दवाई की मात्रा जो है वो फिफ्टी परसेंट होगी।
या जो उसके अंदर जो किसी भी दवाई के अंदर लिक्विड के अंदर खासकर सॉल्वेंट है, या जो टेबलेट्स के अंदर उसको टेबलेट बनाने के लिए जो पदार्थ इस्तेमाल किया जाता है, उसकी गुणवत्ता की बात आएगी कि वो जब बॉडी के अंदर जाती है तो एब्जॉर्प्शन होती है कि नहीं होती, एब्जॉर्प्शन होने के बाद बायोलॉजिकली अवेलेबल होती है कि नहीं होती। तो एक drug is does not mean कि भाई वही ड्रग जो पैरासिटामोल जो है वो सबने वही इस्तेमाल की तो सब असर एक ही जैसा होगा। तो इन सब चीज़ों की वजह से होती है। फिर आप किस टेम्परेचर के अंदर उस दवाई को बना रहे हो, ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण बात है कि हर दवाई की मैन्युफैक्चरिंग और स्टोरेज जो है वो एक प्रॉपर तरीके से होनी चाहिए, और उसमें एक्टिव इंग्रेडिएंट कितना है और कितना नहीं है, ये बहुत महत्वपूर्ण बातें हैं। हम केवल ये कह दें कि पैरासिटामोल की गोली कोई भी बराबर है, वो नहीं है। और उसके बाद कई बार भगीरथ पैलेस से खासकर दवाइयाँ दिल्ली में पकड़ी गई जिनकी मात्रा ही नहीं थी जिसके अंदर, या जो एंटीबायोटिक थे उसके अंदर पाँच सौ मिलीग्राम बाहर लिखा था तो अंदर ढाई सौ मिलीग्राम पाए गए। यहाँ पर यह भी जानना जरूरी होगा कि सारी दवाइयाँ जो हैं, ड्रग कंट्रोल एक्ट है उन्नीस सौ चालीस में बना था, लेकिन उसके बाद में उसमें कई महत्वपूर्ण चेंजेस आए। ये जितनी दवाइयाँ हैं उनकी सबकी लाइसेंस जो है वो ड्रग कंट्रोलर देता है, या सेंट्रल ड्रग कंट्रोलर या स्टेट का ड्रग कंट्रोलर। और उसके अंदर आ, क्या मिली भगत चल रही हो कि वो जो ड्रग कंट्रोलर अथॉरिटीज़ या जो फार्मा इंडस्ट्री है उसका क्या नेक्सस है, वो इसी बात से पता लगता है कि जो कफ सिरप पीने से भी अगर बच्चों की मृत्यु हो सकती है तो इसका मतलब कहीं ना कहीं कफ सिरप की गुणवत्ता के अंदर कमी थी। उसी प्रकार से कई बार आप देखते हो कि एक दवाई बड़ा अच्छा काम कर रही होती है और दूसरी कंपनी की वो दवाई काम नहीं कर रही होती, तो कहीं ना कहीं ये मन के अंदर शंका पैदा करती है कि कुछ अनलाइसेंस्ड या इनसेंसिटिव जो मैन्युफैक्चरर्स हैं वो हमारे शरीर के साथ, बीमार लोगों के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। उसके ऊपर एक कंट्रोल करना बहुत आवश्यक है। और उस कंट्रोल के अंदर आप ये मान के चलिए कि एक गवर्नमेंट ने एक सिस्टम दिया कि हर दवाई के ऊपर एक यूनिक क्यू आर कोड बनाया गया। आप क्यू आर कोड को स्कैन करेंगे तो उसकी मैन्युफैक्चरिंग कब की थी, उसकी मैन्युफैक्चरिंग के अंदर क्या मापदंड थे, उसकी क्या कॉस्टिंग है, इन सब चीज़ों का रिकॉर्ड आपके पास आता है। तो इसलिए मेरी आपसे प्रार्थना रहेगी कि जब भी आप कोई भी दवाई करें, खरीदें, आपको डाउट हो या ना हो, आप उस क्यू आर कोड को स्कैन करके देखें ज़रूर।
कि उससे आपको पता लगेगा कि आप जो दवाई खा रहे हो क्या वो गुणवान है कि नहीं है। एक तो ये बात, और दूसरा बात जहाँ तक रेट की बात है, रेट भी कोई कंपनी फिक्स नहीं करती है। रेट भी जो अप्रूव होते हैं, अप्रूविंग अथॉरिटीज़ होती हैं, ड्रग कंट्रोलर डिपार्टमेंट और बाकी डिपार्टमेंट्स, वो हर दवाई के रेट को भी वो आपका फिक्स करती हैं। बाकी कुछ भारत सरकार ने आ, कुछ दवाइयों के ऊपर कंट्रोल किया है, कुछ उनके ऊपर हाईएस्ट रेट जो है उसको फाइनल किया हुआ है। बट अदरवाइज जब आज ये बात कर रहे हैं तो स्पूरियस हो, सब स्टैंडर्ड हो, एडल्ट्रेटेड हो, डुप्लीकेट हो या fake medicine काफ़ी मात्रा में मार्केट में मिलेंगी, खासकर अनऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर, कस्बों में और गांव के अंदर। तो इसका एक ही तरीका है कि हम क्यू आर कोड को स्कैन करके उसको देखें, उसको समझें और लोगों तक हम बताएं कि क्यू आर कोड जो है हर दवाई के ऊपर बना होता है। तो आज का महत्व मेरा ये बताने का है कि अनसोशल एलिमेंट सब जगह होते हैं और कहीं ना कहीं जो अथॉरिटीज़ हैं वो भी ढीलापन कर देती हैं या आंख बंद कर लेती हैं, जिसकी वजह से दवाई जैसे इशू के ऊपर जो कंट्रोल होना चाहिए या जो उनकी गुणवत्ता सौ परसेंट होनी चाहिए वो नहीं हो पाती। और उससे भी बड़ी बात यह है कि हम सब की डॉक्टर्स की डिमांड हमेशा रही है कि कोई स्पूरियस दवाई वाला व्यक्ति है या कोई दवाई जो फेक बना रहा हो उसका दंड भी बहुत ज़्यादा होना चाहिए। कोई लोग तो डिमांड करते हैं कि वो दंड भी मृत्यु दंड जैसा होना चाहिए, क्योंकि अल्टीमेटली आप एक व्यक्ति की एक लाइफ सेविंग जो दवाई होती है उसके साथ खिलवाड़ कर रहे हो, उस व्यक्ति की बीमारी को कंट्रोल करना या उसकी मृत्यु तक अगर हो सकती है तो इन सब चीज़ों को सरकारों को देखना पड़ेगा। इन्हीं शब्दों के साथ आपसे प्रार्थना है कि इस वीडियो को शेयर करें और अपने मित्रों को भेजें ताकि उनको भी इस बात का ज्ञान मिले। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।